बच्चों, आज हम चर्चा करेंगे कविता, कहानी और नाटक की रचना प्रक्रिया पर। कविता क्या है, कविता को हम कैसे परिभाषित करते हैं, विद्वानों ने कविता को क्या कहा है। वास्तव में कविता कल्पना और संवेगों के माध्यम से जीवन की अभिव्यक्ति है। कविता जो है कल्पना और संवेग के माध्यम से जीवन की अभिव्यक्ति है, जीवन की व्याख्या है। कविता मनोभावों की कलात्मक अभिव्यक्ति है। अपने मनोभाव को, मन के विचारों को हम एक कलात्मक रूप देते हैं और वही कलात्मक जो हमारी अभिव्यक्ति होती है वो कविता कही जाती है। जीवन की शाश्वत तरंग ही कविता है। जैसा आप जानते हैं, भाव सभी के पास होते हैं। आपने रस सिद्धांत में पढ़ा होगा और जब आप रस को पढ़ रहे थे तो आपने पढ़ा होगा कि स्थायी भाव जो हैं, जितने हमारे रस होते हैं उन सबका स्थायी भाव अलग-अलग होता है। वही भाव जैसे रस हैं, श्रृंगार, हास्य, करुण, रौद्र, वीर, भयानक, बीभत्स, अद्भुत, शांत और अपना जो है वात्सल्य रस। तो बच्चों, ये जो स्थायी भाव हैं, जैसे रति है, हास है, अमरस है, क्रोध है, तो घृणा है, पुत्र प्रेम है और ओजस्विता है, ये भाव सबके पास होते हैं और समय आने पर ये उद्भूत होते हैं। कवि है वो बड़े सलीके से व्यक्त करता है अपने भावनाओं को, तब कविता जन्म लेती है, कविता तैयार होती है। तलवार की धार पर चलकर सत्य का निरूपण करता है कवि। कविता भाव और कल्पना प्रधान होती है। कविता की रचना प्रक्रिया के बारे में दो तरह के मत हैं। कविता जो है यह मानवीय संवेदनाओं के साथ जुड़ी है। भावुक और संवेदनशील हृदय ही कविता लिख सकता है। कविता केवल भावुक हृदय में उमड़ती है, कविता को सिखाया नहीं जा सकता। कवि अपनी संवेदनाओं को कविता के रूप में प्रस्तुत करता है। चूंकि बच्चों, जो कविता का प्रादुर्भाव हुआ, कविता का जो जन्म हुआ, तो मानवता के उषा काल से, जब से मानव इस धरती पर आया, जन्म लिया, माँ गुनगुना उठी। और जिसे आज हम लोकगीत कहते हैं, वो कविता का प्रारंभिक दौर था। जैसे जब बच्चे पैदा होते हैं तो माँ गुनगुनाती है और सोहर का गीत हमारे सामने आता है। यही गीत, यही कविता आगे चल कर के संशोधित, परिवर्तित और रूपांतरित होती हुई आज कविता के रूप में आ पड़ी है। और कविता का जो प्रादुर्भाव हुआ, वह करुणा से हुआ, क्रोध से हुआ। यद्यप सर्वाधिक कवि, समीक्षक, आलोचक ये मानते हैं कि कविता जो है वह प्रेम से जन्म लेती है, विरह से जन्म लेती है, चाहे कोई लिखे, किसी के लिए लिखे, पर जन्म गीत का सदा दर्द से होता है। अब तक तो कहता है इतिहास ही, पीछे कवि लिखता पहले तो रोता है। इसी बात को हमारे महाकवि पंत ने भी कहा कि वियोगी होगा पहला कवि, वियोगी होगा पहला कवि, आह से उपजा होगा गान और निकलकर आंखों से चुपचाप बही होगी कविता अनजान। अच्छा, जयशंकर प्रसाद ने भी इस बात को स्वीकारा है कि जो घनीभूत पीड़ा थी मस्तक में स्मृति छाई और दुर्दिन में आंसू बनकर वह आज बरसने आई। लेकिन एक पक्ष ये भी कहता है, जैसे वाल्मीकि रामायण की जो रचना हुई तो एक छोटी सी कहानी है उसके पीछे। महर्षि वाल्मीकि तमसा नदी के किनारे तपस्या कर रहे थे। एक बहेलिया आता है और वहाँ बैठे हुए क्रौंच के जोड़े में से एक वो मार गिराता है। वो फड़फड़ाता हुआ पक्षी महर्षि वाल्मीकि के सामने वो गिरता है। उन, उनका ध्यान भंग होता है और उन्होंने देखता है कि पक्षी लहू लुहान है और दूसरी तरफ देखते हैं तो बहेलिया जो है वो धनुष बाण लिए खड़ा है। उनके मुंह से उन्हें इतनी करुणा आई पक्षी के प्रति और क्रोध आया उस बहेलिए के प्रति, व्याध के प्रति, उन्होंने शाप दे दिया। मां निषाद प्रतिष्ठा त्वमगमः, मां निषाद प्रतिष्ठा त्वमगमः शाश्वती समा यत क्रौंच मिथुनादेकम अवधीय काम मोहितम। तुमने युगल क्रौंच को प्रेम करते हुए जोड़े में से एक को मार गिराया, तुम्हें कभी शांति नहीं मिलेगी। तो हमारी जो कविता का जन्म है वो करुणा से होता है, क्रोध से होता है। कुछ लोग इसे प्रेम से मानते हैं, कुछ लोग इसे पुत्र प्रेम के रूप में लेते हैं, वात्सल्य का मानते हैं। कहने का भाव ये है कि कविता जो है, ये जो हमारे स्थायी भाव हैं, ये जो भाव हैं, जब ये उद्भूत होते हैं तो कविता अपने आप जन्म लेती है और कवि जो होता है जन्मजात होता है। और कविता करना अनंत पुण्य का फल है। जैसे महाकवि जयशंकर प्रसाद इस बात को स्वीकार करते हैं कि जब परमात्मा को धरती के जीवों से बात करना होता है तो रचनाकार की वाणी के माध्यम से बोलता है। तो पहला जो मत है वह कविता जो है वह संवेदनशील हृदय, भावुक हृदय की देन है। भावुक हृदय, जब भावना हृदय में उमड़ने लगती है तो कविता जन्म लेती है। और दूसरी विचारधारा के लोग कहते हैं कि अन्य कलाओं की तरह कविता को कला मानते हैं, अन्य कलाओं की तरह कविता लेखन को भी सिखाया जा सकता है। इसके लिए कुछ विश्वविद्यालयों में प्रशिक्षण दिए जाते हैं, लेकिन ऐसा है नहीं। कवि जो है जन्मजात होता है। अच्छा, कवि के लिए, एक रचनाकार के लिए सबसे आवश्यक है भाषा। ये कविता के महत्वपूर्ण घटक हैं बच्चों। भाषा है, शैली है, बिंब है, छंद है, अलंकार है। तो भाषा, भाषा बहुत ही परिमार्जित, सरल, सहज, सुबोध होनी चाहिए, जो अपने भावों को जनमानस तक पहुंचा सके। क्योंकि कवि लिखता है किसके लिए है? कवि लिखता है उस व्यक्ति के लिए जो समाज में रहता है और जो समाज का महत्वपूर्ण घटक है। तो भाषा ऐसी प्रयुक्त होनी चाहिए कि लोग उसको समझ सकें। और शैली, कहने का जो तरीका है, ये शैली जो है यह रचनाकार का व्यक्तित्व है। एक तरह से शैली में उसका व्यक्तित्व झलकता है, टपकता है। बात चल रही थी शब्द की, अक्षर की, भाषा की। तो शब्दों का जो संवेत रूप है वही भाषा है। हम अपने विचारों को जो प्रकट करते हैं, भावाभिव्यक्ति का एक अच्छा माध्यम है हमारा, माने ये जो भाषा है। तो शब्द कविता के मूल आधार होते हैं और शब्दों की सहायता से ही कविता लेखन संभव हो सकता है। और शब्द ही कविता लेखन के सर्वोत्तम और प्राथमिक उपकरण भी हैं। शब्दों के उचित मेल से ही कविता बनती है और कविता लेखन में कवि शब्दों को छंदबद्ध करता है। तो यहाँ अब दो पक्ष आ गए। कविता के जो पक्ष हैं, एक है पहले बच्चों भाव पक्ष और दूसरा है कला पक्ष। भाव पक्ष में क्या, जैसा मैंने आपको बताया कि अंतर्निहित जो भाव हैं रचनाकार के, कवि के, और उसकी भाषा, शैली, अलंकार, रस और छंद, ये सब मिल करके कविता को आकार देते हैं, कविता को रूपायित करते हैं, कविता को एक रूप देते हैं।
अब मैंने बिंब बताया आपको कि बिंब क्या है। तो कविता में बिंबों की बहुत बड़ी भूमिका होती है। बिंब का शाब्दिक अर्थ है शब्द चित्र, अर्थात हम ऐसी रचना करें कि जिसमें एक चित्रात्मकता सामने हो। जैसे आपने निराला की कविता पढ़ी होगी कि मेघ में आसमान से उतर रही थी संध्या सुंदरी परी सी धीरे धीरे धीरे। ये है बिंब, शब्द चित्र। शब्द चित्रों के माध्यम से कवि अपनी कल्पना को साकार रूप प्रदान करता है, उसे हम बिंब कहते हैं। और जो कविता मैंने आपको बताई यह है चाक्षुष बिंब, जो आंखों से देख करके देखने पर एक चित्र हो, स्पष्ट हो जाए। क्योंकि बिंब ही कवि की कल्पना को साकार रूप प्रदान करते हैं और बिंब के द्वारा ही आंतरिक संवेदनाएं कविता के रूप में प्रकट होती हैं। ये अमूर्त को मूर्त रूप प्रदान करते हैं, ये बिंबों की भूमिका है। अच्छा, एक महत्वपूर्ण तत्व है कविता में छंद। छंद क्या है? वास्तव में छंद जो है ये कविता के अनिवार्य तत्व हैं और ये कविता को संगीतात्मकता प्रदान करते हैं। जो गीत गाए जाते हैं, जो कविताएं गेय होती हैं, वो जल्दी याद होती हैं और उनका लो, लोकप्रिय भी होती हैं। तो कविता में संगीत का तत्व होना परमावश्यक है और वो कैसे आएगा? जब वो छंदबद्ध होती है। और कविता को प्रवाहमयता प्रदान करते हैं ये छंद, उससे एक प्रवाह बनता है। जैसे आपने बहुत सारी कविताएं पढ़ी होंगी और बहुत सारे आपने अलंकार और छंद पढ़े होंगे। तो छंदों में जैसे दोहा है, चौपाई है, सोरठा है, रोला है, घनाक्षरी है, मतगयंद है, सवैया है। तो एक प्रवाहमयता माने एक प्रवाह होता है कविता में, एक गति होती है कविता में। और संगीत का गुण तो होना ही चाहिए, उससे कविता जल्दी जो है लोकप्रिय होती है, लोगों को पसंद आती है। आज तुलसी, सूर, कबीर, मीरा, जायसी, घनानंद, मतिराम, चिंतामणि आदि के जो पद हैं, यहाँ तक कि रसखान की कविता आपने इसको पढ़ा ही होगा, बहुत माने कर्णप्रिय उनके छंद माने सवैया छंद हैं। जैसे कानन दे अंगूरी रही बो, कानन दे अंगूरी रही बो, जब ही मुरली धुन मंद बजैया, मोहन तानन सोरस खानी, अटा चढ़ी गोधन गई हैं तो गई हैं। और तेरी कहो सिगरे ब्रज लोगनी, काली को कितनो मुझइए और माई रीवा मुख की मुस्कानी, सवारी न जइहे न जइहे न जइहे। ये रसखान की कविता है। तो रसखान की कविता में सबसे बड़ी बात यह है, इसमें सहजता है, सरलता है, सुबोधता है, संगीतात्मकता है, प्रवाहमयता है और कविता में माधुर्य का होना परमावश्यक है। और छंद जो है कविता को कविता का रूप प्रदान करते हैं, अन्यथा वो कविता होगी ही नहीं। लेकिन आज के समय में ये जो कविता है वह नई कविताएं जो लिखी जा रही हैं, निराला ने इस बात को पहले ही कहा था कि मतलब नई कविता शुरू होने के पहले कि नवगति नवलय ताल छंद नव, नवल कंठ नव जलद मंद्र रव, नव नभ के नव बिहग वृंद को नव पर नव स्वर दे, वर दे वीणा वादिनी वर दे। सरस्वती वंदना में उन्होंने नवगति नवलय ताल छंद में नूतनता का समावेश हो, लेकिन गति परमावश्यक है। निराला की कोई भी कविता आप ले लो, जैसे जागो फिर एक बार, समर में अमर कर प्राण गान गाए महासिंधु से, सिंधु न तीरवासी सैंधो तुरंगों पर, चतुरंग चमू संग, सवा सवा लाख पर एक को चढ़ाऊंगा, गोविंद निज नाम जप कहाऊंगा। तो यह है नई कविता, पर एक गति है, एक लय है, एक ताल है, एक प्रवाह मयता है, एक छंद है। तो इस तरह से छंदों का कविता में बहुत ही महत्व है। परिवेश के अनुसार शब्द चयन और लय, तुक, वाक्य संरचना, यति, गति, संक्षिप्तता के साथ विभिन्न अर्थ, स्तर आदि से कविता बनती है। तो एक कविता के लिए सभी आवश्यक हैं। एक तो शब्द चयन बढ़िया हो, आकर्षक हो, माधुर्यपूर्ण हो, या जिस तरह की कविता हो, जिस तरह का भाव हो, और लय हो, तुक हो, वाक्यों की जो संरचना की जाए वो बहुत सटीक होनी चाहिए, गति हो, यति हो, बिंब हो, अलंकार हो और संक्षिप्त हो, बहुत विस्तार न हो। तो इस तरह से कविता का जन्म होता है। बच्चों, जो कविता का विकास हुआ तो आपने पढ़ा होगा कि हिंदी कविता का विकास जो है वो वीर गाथा काल से होता है, आदिकाल भी उसको कहते हैं, संवत 1050 से 1375 तक। और दूसरा आता है पूर्व मध्यकाल यानी भक्तिकाल, ये 1375 से 1700 तक। और तीसरा आता है रीतिकाल, जो जिसे उत्तर मध्यकाल भी जिसको कहा जाता है, तो 1700 से 1900 तक। और संवत 1900 से अब तक जो है आधुनिक काल है। अब आपके वीरगाथा काल में जैसे अमीर खुसरो की पहेलियाँ, जगनिक विद्यापति, उसमें कई रासों छंद में कई ग्रंथ लिखे गए। मतलब वीरगाथा काल का जो साहित्य है वो तलवार की नोक और खून की स्याही से लिखा गया।
वीरत्व, ओजपूर्ण कविताएँ। और इसके बाद आता है भक्तिकाल, जिसमें कबीर, तुलसी, सूर, मीरा, जायसी ऐसे अमर कवि हुए जिनकी रचनाएँ आज भी हम पढ़ते हैं, सुनते हैं, गाते हैं। इसके बाद रीतकाल आता है और रीतकाल में रीतिवादी रचनाएँ लिखी गई, लक्षण ग्रंथ लिखे गए और घनानंद, मतिराम, चिंतामण, बिहारी अनेक रचनाकार जो हैं इस युग में हुए। और इसके बाद उन्नीस सौ के बाद जब आधुनिक काल आता है, इसमें कई खंड बने, कई भाग हुए, जैसे भारतेंदु युग, द्विवेदी युग, छायावाद, बीच में रहस्यवाद, प्रगतिवाद, प्रयोगवाद, नई कविता, अकविता, इस तरह उसके अनेक रूप बनते चले गए। तो कविता जो है वीरगाथा काल से लेकर के अब तक की जो उसकी यात्रा है अत्यंत गौरवमय है। तो बच्चों, कविता जो है यह इसकी जो रचना प्रक्रिया है बहुत सहज है और इतनी सहज नहीं है कि हर आदमी कवि बन जाए, क्योंकि कवि पैदा होते हैं और संस्कार से भी, प्रयास से भी कुछ लोग तुक मिला करके कविताएँ लिखते हैं और करत करत अभ्यास से जड़मति हो सुजान। अगर प्रयास किया जाए तो कविताएँ लिखी जाती हैं। कहानी की रचना प्रक्रिया। बच्चों, आपने बचपन में बहुत सारी कहानियाँ सुनी होंगी। उन्हें प्रारंभिक दौर में लोक कथा कहा जाता था और दादी नानी जो बड़े बूढ़े होते थे ये बच्चों को कहानियाँ सुनाया करते थे और ये लोक परंपरा से ये निरंतर आगे बढ़ती गई और ये कहानियाँ जो हैं लोक कथा के रूप में समाज में समादृत हुई, इन्हें सम्मानित किया गया। और अब तो संयुक्त परिवार के कारण एकल परिवार जब से आए तो बड़े बूढ़े अलग और माँ, माता पिता और बच्चे सब अलग अलग रहने लगे, तो लोक कथा की जो है परंपरा समाप्त सी हो गई। और वही लोक कथा आगे चल कर के विकसित होते हुए कहानी का रूप ली। कहानी जो हम किसी कहानी के माध्यम से, ये वास्तव में कहानी जो है साहित्य की ऐसी विधा है जिसमें जीवन के किसी एक अंग विशेष का, किसी एक घटना का, किसी एक पक्ष का मनोरंजन पूर्ण चित्रण किया जाता है। कहानी भी एक रचना है जिसमें जीवन के किसी अंग, किसी एक मनोभाव को प्रदर्शित करना ही लेखक का प्रतिपाद्य होता है, उद्देश्य होता है।
उसका चरित्र, शैली, कथा विन्यास सब उसी भाव को पुष्ट करते हैं जिस भाव से वो कहानी लिखी जा रही है, कही जा रही है। अर्थात किसी घटना, पात्र या समस्या का क्रमबद्ध ब्यौरा और जिसमें परिवेश हो, वातावरण हो, कथा का क्रमिक विकास हो, चरम उत्कर्ष हो, उसे ही हम कहानी कहते हैं। और जो बच्चों कहानी का जो विकास है, कहानी तो आदम युग से कही जा रही हैं। जो मैंने आपको बताया कि एक लोक कथा का एक रूप चलता रहा, बीच में संस्कृत साहित्य में अनेक कथाएं भरी पड़ी हैं और हिंदी में जो है इसका जो समुचित विकास होता है वह प्रसाद युग में होता है, जयशंकर प्रसाद जी के समय में। और हिंदी के जो प्रथम कथाकार हैं, प्रथम कहानीकार हैं, वो छत्तीसगढ़ के थे, माधव राव सप्रे। और उन्होंने कहानी लिखी थी टोकरी भर मिट्टी। ये हिंदी साहित्य की सर्वोत्कृष्ट कहानी मानी जाती है। और प्रसाद युग में महाकवि जयशंकर प्रसाद चूँकि बहुमुखी प्रतिभा संपन्न रचनाकार थे, इन्होंने भी कई कहानी लिखी और पांडेय बेचन शर्मा उग्र ने लिखी। और प्रसाद जी के साथ ही लगा हुआ समय था प्रेमचंद युग आया और मुंशी प्रेमचंद तो कथा सम्राट कहे जाते हैं। उन्होंने उपन्यास और कहानी के माध्यम से इतना लिखा, इतना लिखा कि उन्होंने कलम तोड़ दी, माने सर्वाधिक लिखा, और इसीलिए उन्हें कथा का कथा सम्राट कहा गया। और प्रेमचंद युग में जो है कौशिक जी हुए और सुदर्शन हुए, बहुत सारे लेखक उस समय कहानी लिख रहे थे जिनकी कहानियाँ बहुत ही माने प्रसिद्ध हुई। और प्रेमचंदोत्तर युग जब आया, प्रेमचंद के बाद तो बहुत सारे कथाकार हमारे सामने आए, जैसे प्रभाकर माचवे थे, जैनेन्द्र जी थे, यशपाल थे, मोहन राकेश थे और शशि प्रभा शास्त्री हैं। माने बहुत सारे लोग जिन्होंने कि कहानी लिख करके और कथा साहित्य को विस्तार दिया, कथा को आगे बढ़ाया।